कि अज़िए कि अज़िए कि नमस्कार दोस्तों आप सबका एक बार फिर से हमारे यूट्यूब चैनल पर हारतिक स्वागत मैं आपका दोस्त प्रवे गोड़ कि अज़नों दोस्तों आज एक बार फिर से आज की चर्चा लेकर रहे हैं मंगल के राशी प्रवर्तन के उता है कि 27 जून 2022 को मंगल अपने मित्र गुरू की मीन राशी से निकल कर अपने ही मेश राशी में प्रवेश्च करने जारे हैं मेश राशी में प्रवेश्च करने के बाद मंगल यहां पर रूचक नाम का पंच महापूर्श योग का निर्माद ने लेकिन यहां पर पहले से राहू महाराद गोचर कर रहे हैं विराजमान है राहू और मंगल की यूती से अंगार्ख योग का भी निर्माद ने साथ में बारा जुलाई 2022 तक शनी कोंब राशी में रहते हुए गोचर करते हुए इन दोनों को दिस्ट करते हैं मंगल म्हाश व्रिष्चिक रल्षी स्वामी है मक्ड़ दिग्री पर पूछ अवस्ता को प्राप्ठ करते हैं और करनियो फ् reicht कि प्राशियों मंगल ईष जो है ये अगनी तद्त्तव राशी है मेश राशी में गोचर करता हुए दोस्तों मंगल जो है तीन नक्षत्रों की यात्रा थे तीन नक्षत्र है अशनी भर्नी और क्रिपका अशनी नक्षत्र जो है इसके चारों चर्ण इसी राशी में पड़ते हैं मेश जिसका स्वामी के थे भर्नी नक्षत्र के स्वामी शुक यहां पर गोचर करते हुए इन नक्षत्रों का भी परणाम देने के लिए मस्बूर हुए इस वीडियो में बात करेंगे सिर्फ उसरफ मेश राशी और लगन के जात्रों के बाद कि मेश राशी में रहते हुए गोचर करते हुए या 27 जून 2022 को प्रवेश करने के बाद पर उन दोस्तों से जो पहली बार हमारे यूट्यूब चैनल पर आए हैं और पहली बार इस वीडियो को देख लिए यदि आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लिजिए नोटिकेशन बेल का बटन दबाना ना भोलिए जो भी वीडियो अप्लोड करें यूट्यूब पर चाहे वो वैडिक अस्ट्रोजी से रेलेटर हो या फिक अस्पल या KP अस्ट्रोजी से रेलेटर के स्टड़ी जो समय समय पर अप्लोड करते रहते हैं आप उन्हें मिसमत यह करने जारे हैं और इसका मेश राशी और लगन के जात्तों को क्या प्रिनाम मिल सकता है में मंगल का फर्स्ट भाव में होने वाला यह गोचर आपको हेल्थ से समंदित अपनी पहले की जो हर परशानी है उससे निजात दिलाने का काम करेगा। मंगल का आपके लगन भाव में गोचर जोश उर्जा का संचार करेगा। बात करें नौकरी पेशा जात्कों की तो नौकरी पेशा जात्कों के लिए यह गोचर अधिक शुप पर नाम लेकर आया है। इस दुरान कई जात्कों को प्रमोशन मिल सकता है लेकिन इसके लिए उन्हें अपने टार्गट की और खुद को केंदरित रखते हुए कड़ी मेहनत करने की जुरूरत है। मंगल का फोर्थ अस्पेक्ट है। में होने से आपको अपने शब्दों पर अपने गुशे पर कंट्रोल रखना होगा नहीं तो बात और बिगड़ सकती है वैसे भी समय किसी भी वाद विवास से आप अपने आपको दूर रखें तो आपके लिए अच्छा रहेंगा मंगल का भर्नी निक्षत्र पर गोचर आर्थिक रूप से आपके लिए काफी अच्छा रहने होगा है भर्नी निक्षत्र का स्वामी शुकर आपके चार्ट में सेकिंड धन भाव प्रवार भाव वानी पुटुम और सैवंध भाव जीवन साथी का भाव पार्नशीद का अब इस समय हो सकती है वसीयत के रूप में भी आपको धनलाब हो सकता है बात करें आपके प्रेम संबंदों की तो इस गोचर के दुरान आपकी लव लाइफ में भी कुछ बदलाव खास दोर से देखने को मिलेगे लेकिन कब हैं जब मंगल भर्नी निक्षत्रत्र की या तर आखिर में मंगल दोस्तों कृत्का निक्षत्र की यात्रा पते हैं कृत्का निक्षत्र के स्वामी सूर्या आपके चार्ट में फिर भाग के भी स्वामी मंगल के कृत्का निक्षत्र की यात्रा करते हुए आपके मान सनमान में देगी आपने से बड़े अधिकारी या सरका सारी करमचारियों से आपके संबंद बढ़ेंगे जिसका भवेश्या में आपको आपके चलकर फैड़ा हूँ इस समय परवार के सदस्या एक दूसरे को सहयोग करेंगे घर का महौल सुखद रहेगा इस समय एक बार फिर से आप और आपके जीवन साती एक दूसरे का सहयोग कर पर नजर आएंगे तो आपसी प्रेम बढ़ेगा संतान पक्स की तरफ से भी इस समय आपको सुकत समाचार मिल सकता है पूल मिलाकर कहें मंगल का अपनी मेश राशी में गोचर दोस्तों आपके लिए आर्थिक रूप से काफी अनकूल रहने वाला है यह थी एक छोटी सी च जल्द ही मिलते हैं को और नहीं जानकारी को लेकर दोस्तों तब तक के लिए नमस्तार